नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में कुछ रिलेशन में खराबी करने की कोशिश हो रही है, कुछ ऐसा चीज़ें कर रही हैं, वो स्पेशली मीडिया जगत से हो रही है। दोस्तों, भारत में जैसे कि रॉ है जो न्यूज़ को इकट्ठा करती है, इंफॉर्मेशन को इकट्ठा करती है, सब सभी जगह जासूसी वगैरह अगर करनी होती है तो वही करनी करती है, इन्वेस्टिगेशन का काम वही कर लेते हैं रॉ। ऐसा ही ए एस आई ओ है ऑस्ट्रेलिया में, उसका भी काम वैसा ही है। तो दोस्तों समझते हैं कि ऐसा ही इन्होंने क्या किया जिससे भारत की इंटरनेशनल लेवल पे छवि ख़राब हो रही है, और उससे भारत को अगर अभी छवि ख़राब हो रही है तो उसका कहीं क्या कुछ फ़ायदा भी हो सकता है, ये भी समझते हैं। दोस्तों पूरी न्यूज़ क्या है आइए समझते हैं। दोस्तों दरअसल ऑस्ट्रेलिया की जो एक एजेंसी है ए एस आई ओ, जो सारी इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करती है, सिक्योरिटी का जिम्मा उसके हाथों पे होता है, जैसे कि इंडिया में रॉ के हाथ में होता है वैसे ही। तो उसने एक अपनी रिपोर्ट पब्लिश करी जिसमें उसने ये बोला कि 2020-21 में कुछ ऐसे स्पाई यानी कि जासूस थे इन यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में, जो उनकी डिफेंस सेक्टर की सारी इंफॉर्मेशन इकट्ठा कर रहे थे, कंप्लीट इंफॉर्मेशन डिफेंस की, उनके किस के साथ ज़्यादा अच्छे बिजनेसेस हैं उसकी इंफॉर्मेशन इकट्ठा कर रहे थे। तो उन्होंने उस वक्त इसको मतलब एक जानकारी में लेकर आए थे, उन्होंने अपनी रिपोर्ट में ये चीज़ें लिखी। तो दोस्तों ये 2020 में लिख दिया, ठीक है, तब से कुछ नहीं हो रहा था। अभी ये न्यूज़, इस चीज़ को, इस इंफॉर्मेशन को वहाँ की मीडिया ने पकड़ लिया और उन्होंने पूछने लगे कि ऐसा आखिर वो कौन सा कंट्री है जिसने हमारी इंफॉर्मेशन को चुराना स्टार्ट किया, जासूसी करनी शुरू करी, हमारे डिफेंस सेक्टर की सारी चीज़ें वो जानने लगे, ऐसा क्या है, कौन सा देश है। तो काफ़ी घुमाने फिराने के बाद, इधर उधर की बात करने के बाद ए एस आई ओ के एक अधिकारी ने भारत का नाम ले लिया। भारत का नाम लिया जिससे कि भारत में अब भूचाल मचा हुआ है, क्योंकि भारत में इस वक्त चुनाव चल रहे हैं। दोस्तों कुछ चीज़ें इसके पीछे समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये सारी चीज़ें क्या है। दोस्तों दरअसल इंटरनेशनल लेवल पे एक ग्रुप है जिसको बोलते हैं फाइव आई, फाइव आई। ये फाइव आई जो कंट्रीज़ हैं, यानी कि इसमें पांच कंट्रीज़ हैं, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूएस और यूके। तो दोस्तों अगर देखें पिछले कुछ समय से तो ये फाइव आई ग्रुप भारत पे एक इन मतलब आरोप लगा रहे हैं, उसका प्रूफ अभी तक कोई नहीं दे पाया। आरोप लगा रहे हैं बराबर कि भारत हमारे यहाँ जासूसी कर रहा है, हमारे यहाँ अननेसेसरी लोगों को मार देता है। जैसे कि कनाडा ने शुरुआत करी, जब उनके यहाँ निज्जर को मारा गया तो उन्होंने उसका आरोप भारत पर लगा दिया। अभी तक नहीं बता पाए, कोई सबूत नहीं दे पाए वो कनाडा में। जस्टिन ट्रूडो जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं, कोई कुछ भी नहीं, बस एक आरोप लगाया, काम खत्म। उनके बाद अगर बात करें यूएसए की, तो यूएसए ने भी भारत के ऊपर एक आरोप लगाया था कि भारत वहाँ पर पन्नू जो है, जो खालिस्तानी समर्थक है, इनको मारने के लिए एक सुपारी दे रहे थे भारत के लोग। तो दोस्तों अभी तक वो भी कंप्लीट कोई सबूत नहीं दे पाए और दो केस हो गए। तीसरा फाइव फाइव ग्रुप ऑस्ट्रेलिया अब उसमें शामिल हो गया है। अब ऑस्ट्रेलिया ने ये बोल दिया कि हमारी डिफेंस इंडस्ट्री की इंफॉर्मेशन गैदर करी जा रही है। अब दोस्तों यहाँ से कई सवाल खड़े हो जाते हैं कि 2020 की चीज़ अब करी जा रही है, जब भारत में 2024 के चुनाव हो रहे हैं, चुनाव का टाइम ये हो रहा है, एक चीज़। दूसरी चीज़, वहाँ के अधिकारी नहीं बोल रहे थे, मीडिया ने अननेसेसरी प्रेशर बनाया और उन्होंने नाम लिया। तो क्या भारत को ऑस्ट्रेलिया से कुछ डिफेंस की चीज़ें चाहिए क्या? क्या टेक्नोलॉजी चाहिए? हमारे पास तो उनसे अच्छी टेक्नोलॉजी है। ऑस्ट्रेलिया का नाम डिफेंस के सेक्टर में तो नहीं आता है, ऑस्ट्रेलिया का नाम आता है स्पोर्ट्स के रूप खे, खेलों में। दूसरा इनका नाम आता है कोयले के एक्सपोर्ट में, यूरेनियम के एक्सपोर्ट में। वहाँ की पढ़ाई, वहाँ एजुकेशन सिस्टम बहुत अच्छा है, लोग वहाँ जॉब्स कर के लिए जाते हैं, जॉब वहाँ मिल जाती है लोगों को अच्छी, इसलिए ऑस्ट्रेलिया फेमस है। उसकी डिफेंस इंडस्ट्री कुछ नहीं है। यहाँ तक कि और दूसरी चीज़, एक क्वाड ग्रुप है जिसमें चार देश हैं, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, यूएस और जापान। ऑस्ट्रेलिया और इंडिया क्वाड के भी मेंबर हैं। अब क्वाड के मेंबर ऑस्ट्रेलिया को अपने डिफेंस सेक्टर के लिए कुछ सबमरीन्स वगैरह चाहिए थी, तो वो भी यूएस बना रहा है उनके लिए, ऑस्ट्रेलिया खुद नहीं बना रहा। तो उनकी हम इंफॉर्मेशन क्यों चाहेंगे हमारे पास, जबकि उनसे ज़्यादा अच्छी चीज़ें हैं। हमारे बगल में तो चाइना है, तो हम तो चाइना को देख के अपना डिफेंस को बना तैयार करते हैं। तो हम ऑस्ट्रेलिया को देख के देख के करेंगे तब तो हो गया काम। ऑस्ट्रेलिया से हमें क्या सीखना है? ठीक है दोस्तों, तो इससे उस बात पे इतनी दम निकलती नहीं है। और फिर उसके बाद क्या फिर 2020 के बाद किसी की गिरफ्तारी करी, गिरफ्तारी करी, जेल भेजा या कुछ भी किया, केस चलाया, कुछ किया? ऐसा कुछ नहीं हुआ है। फिर दोस्तों इसी सब चीज़ पर एक वहाँ के मिनिस्टर हैं, सीनियर मिनिस्टर, उनसे मीडिया के लोगों ने पूछा कि भारत जो ऑस्ट्रेलिया की इंफॉर्मेशन गैदर कर रहा था, इकट्ठा कर रहा था, डिफेंस सेक्टर की, उसमें आपका क्या कहना है? तो उन्होंने साफ मना कर दिया बोलने से कि इस मुद्दे पे मुझे कुछ नहीं बोलना है। बस एक चीज़ उन्होंने बोली कि भारत के साथ हमारे बहुत अच्छे रिलेशन हैं और दूसरी चीज़ भारत के साथ जो बिज़नेस हमारा बढ़ रहा है, हम कोशिश करेंगे कि ये और ज़्यादा बढ़े। ये दरअसल दोस्तों बात हुई। तीसरी चीज़, भारत का रियली ऑस्ट्रेलिया बहुत अच्छा दोस्त है। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बहुत अच्छे रिलेशन हैं। वैसे हम इंडियंस हैं, कुछ नहीं तो हम क्रिकेट के रूप में ही देख लें, हालांकि क्रिकेट का डिप्लोमेसी से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर कितने आते हैं यहाँ पे, अच्छा खासा पैसा कमाते हैं। क्या हम उनको कुछ हेट करते हैं उनके साथ? हम तो बहुत ज़्यादा ऑस्ट्रेलियन को प्यार करते हैं। मैक्सवेल हो गए जैसे प्लेयर, और भी बहुत से ऑस्ट्रेलियन प्लेयर हैं जिनका भारत में कितना सम्मान होता है, पैट कमिंस हो गए। तो दोस्तों ये ऑस्ट्रेलिया की चीज़ें इतनी फिजिबल नहीं लगी। अब दोस्तों इससे क्या भारत के चुनाव प्रभावित हो रहे हैं? दोस्तों विपक्ष है तो थोड़ा सा तो मुद्दा उठेगा, लेकिन इतना ज़्यादा कोई इसका ग्राउंड लेवल पे कोई इम्पैक्ट पड़ने वाला नहीं है। 2020 की चीज़ अगर 2024 में उठाई जाएगी तो उसका क्या कोई रिलेवेंस रह नहीं जाता। अगर आपको बात करनी थी तो तभी करनी चाहिए थी, फिर उस पर कोई एक्शन लेना चाहिए था, आपने कुछ किया नहीं। तो ये सारी चीज़ें ऐसी ही हैं, व्यर्थ है दोस्तों। लेकिन अब एक चीज़ है, फाइव आई ग्रुप में अभी दो कंट्री और बचे हैं, यूके और न्यूजीलैंड। अब हो सकता है कि यूके और न्यूजीलैंड भी भारत पे ये आरोप लगा दें, क्योंकि इस पूरी फाइव आई ग्रुप में तीन मेंबर लगा चुके हैं, तो अब कोई बड़ी बात नहीं है कि ये लगा दें। दोस्तों अगर इन्होंने ये आरोप लगाए हैं तीनों देशों ने, और तीनों ये बड़े देश हैं, तो इससे भारत को देखो छवि तो धूमिल होती है, लेकिन साथ ही साथ एक चीज़ हमको इससे पॉजिटिविटी भी देखनी चाहिए। कहीं ना कहीं हमारी ये जो एजेंसीज़ हैं इनके बारे में लोगों का परसेप्शन अब बदल जाएगा। उनको ये लगेगा कि ये इस लेवल तक की जासूसी करते हैं कि ऑस्ट्रेलिया, यूएस और कनाडा जैसे देशों को भी ये पकड़ लेते हैं और ये इमीडिएट नहीं पकड़ पाते इनको। तो कहीं ना कहीं हमारा नाम उस लेवल की तरफ आगे बढ़ेगा कुछ। अब सोच इस पर स्टार्ट हो जाएगी, लोग सोचना स्टार्ट कर देंगे, तो कहीं कुछ पॉजिटिव हुई है, इसको पूरी तरह से निगेटिव वे में नहीं लेना चाहिए। और उन्होंने अभी किसी भी देश ने भारत के किसी भी पर्सन को कोई सबूत नहीं दिए, किसी भी तरीके से कोई दोषी नहीं ठहराया, किसी भी तरीके से किसी को जेल में नहीं रखा। दोस्तों अब इस पर कोई अगर अपडेटेड इंफॉर्मेशन आती है, डेवलपमेंट होती है कुछ, तो मैं आपके लिए अपडेटेड वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा। और भारत के चुनाव इससे इम्पैक्ट ना ही हो, ऐसी एक कामना है। भारत के चुनाव के जो मुद्दे हैं लोगों के मन में, वही मुद्दे चलें। ये स्पाई का मुद्दा नहीं, ठीक नहीं है। ठीक है दोस्तों, अब आपके लिए अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा अगर कुछ इन्फॉर्मेशन आती है तो। धन्यवाद।